Hello friends, welcome to Yadnya Investment Academy. Good morning. Aaj ki taaza khabar में आपका स्वागत है। सबसे पहले हम ग्लोबल न्यूज से ही स्टार्ट करेंगे। आज भी स्टार्ट करने से पहले लास्ट तक वीडियो को जरूर देखिएगा। आज एक Knowledge Section है, उसके बारे में थोड़ा बहुत इंटरेस्टिंग कुछ यूएस मार्केट से रिलेटेड है, उसके बारे में बात करेंगे। अभी भी happy new year coupon code is live, तो अभी तक आपने अगर यूज़ नहीं किया है तो 60% minimum discount we are giving on Stock-o-meter, Fundometer and model portfolios, ठीक है। और अगर आप कॉम्बोज में लेते हैं तो you can get it more. तो do check our website investyadnya dot in अगर आपने नहीं देखा है, you can get more details with our team also अगर आप उनसे कुछ और डिटेल समझना चाहते हैं तो। स्टार्ट करते हैं सबसे पहले यूएस स्टॉक मार्केट से। तो एक काफ़ी मिक्स्ड मार्केट रहा ओवरऑल। नैस्डैक थोड़ा सा अप रहा, S and P 500, Dow Jones जो है थोड़ा सा uh, कम रहा। रीजंस कुछ कुछ रहे वो मेजरली, एक तो ट्रेजरी यील्ड थोड़ी सी बढ़ी, 10 ईयर जो यूएस की ट्रेजरी यील्ड, और वो मतलब majorly on the thought process की अब मार्केट को ऐसा लग रहा है कि भाई जितना हम सोच रहे थे कितनी फास्ट इंटरेस्ट रेट्स कम होंगे, शायद उतनी फास्ट नहीं होंगे। तो एक पेस ऑफ इंटरेस्ट रेट्स को जो कम होना है उसके ऊपर बेसिकली अब डिस्कशन हो रहा है कि वो कितना ज़्यादा किस पेस पे वो कम होंगे, राइट। तो अब एक्सपेक्टेशन ये हो गया है स्पेशली आफ्टर यूएस फेड ने जैसे बोला दिसंबर में कि भाई कम होंगे, लेकिन किस पेस पे होंगे, कब कब होंगे, तो वो चीज़ों पे अभी डिस्कशन चल रहा है। और उसके बेसिस पे थोड़ा सा जैसे भी यूएस 10 ईयर जी सेक यील्ड ऊपर से हिलती रहती है, जैसे जैसे एक्सपेक्टेशन होता है कि नहीं नहीं थोड़ा स्लो होगा तो थोड़ी बढ़ जाती है, और थोड़ा लगता है कि नहीं नहीं थोड़ा फास्ट होगा तो गिर जाती है। तो ये थॉट प्रोसेस चल रहा है। ऑफकोर्स अब जो है आ, मेरे ख्याल से एक दो दिन में, पर कल या परसों, शायद परसों जो है सीपीआई इन्फ्लेशन वगैरह के नंबर्स आ जाएंगे यूएस इकोनॉमी के, तो थोड़ा सा और नंबर्स में कंफर्ट आएगा and market will react to it accordingly कि ये जो पेस रहेगा जो नीचे जाने का वो उसके उन नंबर्स पे बेसिस पे रहने वाला है। ऑयल प्राइजेस जो गिरे थे आफ्टर जो कट डाउन किया था सऊदी ने ऑयल के कॉस्ट पे या प्राइस पे, आ, उसके बाद ऑयल प्राइसेस थोड़े गिरे थे कल, लेकिन आज थोड़े बढ़े वापस। अगेन वो रेड सी का जो डिसरप्शन चल रहा है, राइट, वो थोड़ा सा मार्केट के माइंड में थोड़ा सा चल रहा है कि भाई it can create supply chain hurdles, और वो ओवरऑल इंडिया के एक्सपोर्ट्स पे भी वो दिख रहा है कि जैसे जैसे अगर हम सप्लाई चेन के रेट्स, ग्लोबल शिपिंग रेट्स जो आते हैं वो देख रहे हैं तो वो थोड़े थोड़े बढ़ रहे हैं। एंड मेजरली स्पेशली इंडिया को वो इम्पैक्ट ज़्यादा हो रहा है क्योंकि इंडिया का एक्सपोर्ट काफ़ी ज़्यादा जाता है वो स्विस कैनाल और उस एरिया से जहाँ पर वो रेड सी में डिसरप्शंस हो रहे हैं बिकॉज ऑफ इसराइल और हमास वॉर, और जिसमें ये सब different actors are also playing a role now.
तो इस वजह से इंडिया का एक्सपोर्ट्स पे भी एक कॉस्ट इम्पैक्ट ऐसा लग रहा है कि पड़ रहा है और इम्पोर्ट पे भी पड़ेगा ही, राइट। तो वो सारी चीज़ें एक ओवरऑल Oil प्राइसेस पे भी इसका इम्पैक्ट जो है वो दिखने को मिल रहा है अपने को। यूरोप मार्केट भी थोड़ा डाउन रहा, Japanese market multi decade high पे चल रहा है करंटली, मेजरली बिकॉज इन्फ्लेशन थोड़ी अच्छी आ रही है उनकी और इकोनॉमी में थोड़ा थोड़ा पॉजिटिविटी एक ऑलमोस्ट थ्री डेकेड्स के बाद आई है, तो इसकी वजह से वहाँ पर भी मार्केट थोड़े से अच्छे चल रहे हैं। ठीक है, नेक्स्ट अगर हम बात करें इंडियन इकोनॉमी की, तो वर्ल्ड बैंक का कुछ एक रिपोर्ट आई, उन्होंने एफ वाई ट्वेंटी फाइव का GDP growth rate estimate India का चेंज नहीं किया है, सिक्स पॉइंट फोर परसेंट ही रखा है। ओवरऑल काफ़ी पॉजिटिव कमेंट्री थी कि भाई पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर स्पेंडिंग बढ़ रही है, डोमेस्टिक डिमांड काफ़ी स्ट्रांग है, private sector growth, credit growth बहुत अच्छा है, सब चीज़ अच्छी चल रही है। बट ऑब्वियसली उन्होंने कहा कि भाई एक तो ग्लोबल जो इम्पैक्ट है वो एक रहेगा स्लो डाउन का इंडिया के ऊपर भी, और एक, एक फूड इन्फ्लेशन थोड़ा सा एक नेगेटिव इम्पैक्ट बोला कि हाई इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट रहेगा। और उन्होंने कहा कि अभी पेंटअप डिमांड जो कोविड की थी वो जैसे जैसे थोड़ी सी टेपर डाउन हो रही है तो उसका भी एक स्लो डाउन में थोड़ा सा इम्पैक्ट रह सकता है, इसलिए उन्होंने अभी सिक्स पॉइंट फोर परसेंट ही एफ वाई ट्वेंटी फाइव की जीडीपी ग्रोथ रेट रखी है। एक इंटरेस्टिंग रिपोर्ट आई on F Y twenty five interim budget, अभी जो फरवरी फर्स्ट को इंटरिम बजट आएगा उसमें है कि गवर्नमेंट एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि पंद्रह से बीस परसेंट capex और बढ़ा सकता है अपना, राइट। तो ये काफ़ी एक मतलब ऑब्वियसली एक फ्रॉम capex स्टोरी बनना एक बहुत इंपॉर्टेंट है इंडिया के लिए, स्पेशली इंफ्रास्ट्रक्चर पर्सपेक्टिव से गवर्नमेंट का जो काफ़ी पुश हो रहा है, राइट। तो वो काफ़ी पॉजिटिव एक मार्केट उसको ओवरऑल ले सकता है, राइट, कि मतलब गवर्नमेंट जो है उन्होंने मार्च थर्टी फर्स्ट तक दस लाख करोड़ तक का कैपिटल स्पेंडिंग एक्सपेक्ट किया है या टारगेट किया है, तो उसमें और हाइक जो है एक्सपेक्टेड है on first February interim budget. Again क्या कहते हैं, जैसे जैसे प्राइस कट किया है Saudi oil ने, ठीक है, और obviously Saudi is much closer country to India than Russia, तो रशिया में डिस्काउंट मिल रहा था तो हमारे जो पी एस यू oil companies हैं they were buying from Russia. Now it seems कि नाउ थोड़ा सा they want to diversify and now Saudi is back in the market with अभी कॉस्ट वगैरह भी और ओवरऑल प्राइस का भी डिफरेंस ज़्यादा शायद नहीं रहा है। And again the Saudis share is has started increasing a bit, जैसे जैसे धीरे धीरे ऐसा लग रहा है कि they have started increasing a bit. EV का एक काफ़ी इंटरेस्टिंग नंबर आया, एफ ए डी ए जो federation of automobile dealers association है, uh, उन्होंने कहा कि भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल सेल इंडिया में overall two wheeler, three wheeler, four wheeler सब मिला के फोर्टी नाइन परसेंट का ईयर ऑन ईयर इंक्रीज हुआ है। ऑलमोस्ट पंद्रह लाख बीस हज़ार यूनिट्स दो हज़ार तेईस में India में electric vehicles obviously including everything वो बिके which was almost 49%, मतलब ये दस लाख two lakh twenty five thousand थे 2022 में। अब इंक्रीज जो रहा वो ऑलमोस्ट 36% रहा टू व्हीलर्स में, ठीक है, और ऑब्वियसली सबसे बड़ा वॉल्यूम टू व्हीलर्स का ही है, तो 15 में से 8.6 लाख तो टू व्हीलर्स हैं, थ्री व्हीलर्स अराउंड 5.8 लाख है, तो उसमें 65% का ग्रोथ हुआ। तो three wheelers, more and more three wheelers are becoming electric, right, तो वो भी काफ़ी इंटरेस्टिंग नंबर है, राइट। कमर्शियल व्हीकल्स का भी डबल हो गया, मतलब ऑब्वियसली कमर्शियल व्हीकल्स का वॉल्यूम काफ़ी कम है, तो 5600 यूनिट्स जो है वो बिके, जो 2600 थे 2022 में, तो वो डबल से भी ज़्यादा ग्रोथ हुआ। एंड कार्स की बात जहाँ तक करें, फोर व्हीलर्स की बात करें, तो उसमें भी जो है ओवरऑल इलेक्ट्रिक पैसेंजर व्हीकल जो है वो 114% से ग्रो हुआ है। तो 38,000 व्हीकल्स बिकी थी 2022 में, अब 82,000 व्हीकल्स ओवरऑल इलेक्ट्रिक व्हीकल्स India में 2023 में बिकी है। तो ईवी मतलब काफ़ी हम वी आर वी ट्रैक ऑल्सो, और हमारा एक पोर्टफोलियो भी आपको पता ही है electric vehicle and green energy जो बहुत ही अच्छा कर रहा है वैसे तो currently, but again it's a thematic portfolio, तो हम काफ़ी क्लोजली ये थीम को ओवरऑल रिन्यूएबल एनर्जी और इलेक्ट्रिक व्हीकल को फॉलो करते हैं, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर्स हैं। तो जो kind of growth right overall in this auto segment में ये काफ़ी बड़ा एक राइजिंग स्टार नज़र आता है ओवरऑल इलेक्ट्रिक व्हीकल पर्सपेक्टिव से। अगर हम स्टॉक स्पेसिफिक बात करें तो Starbucks जो कि टाटा कंज्यूमर India में जो लिस्टेड कंपनी है उनके साथ टाई अप है India में, तो they are saying that they are planning to open 1000 stores by 2028 in next मतलब लेस देन 5 इयर्स नाउ, ठीक है। अभी 390 है उनके, ठीक है, और उनके डबल वर्कफोर्स भी डबल करना चाहते हैं वो, राइट। और obviously they they are saying they are saying कि मतलब they are still not I think profitable as such in India, और काफ़ी स्ट्रांग उनको फियर्स कॉम्पिटिशन है, right, overall from local chains and काफ़ी private private equity back chains, जैसे थर्ड वेव है, ब्लू टोकाई है, वो सब चीज़ें से भी उनको काफ़ी चैलेंज फेस करना पड़ रहा है। But they are saying that they are still finding a lot of opportunities in India, और थाउजेंड स्टोर 390 से वो करना चाहते हैं। टाटा कंज्यूमर का अगर आप इन्वेस्टर हैं तो you know कि we have to look at this, ठीक है। Polycab के ऊपर बहुत डिस्कशन हुआ कल, बिकॉज ऑब्वियसली एक पोर्टफोलियो स्टॉक भी है हमारा, एंड कल ऑलमोस्ट 7% डाउन रहा, majorly because of the news की वहाँ उनका एक दिसंबर में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का एक रिव्यू था या रेड थी, आप जैसे भी उसको नाम देना चाहें, राइट, तो वो अलग अलग ऑब्वियसली नाम उसके अलग रहते हैं। तो उसका अब सीएनबीसी के कुछ सोर्सेज, अगेन अगेन सो अभी तक ये कुछ ऑफिशियल नहीं है, सोर्सेज में है कि इनकम टैक्स डिपार्टमेंट ने 200 करोड़ का टैक्स इवेजन जो है फिगर आउट किया है, जिसमें से प्रमोटर को बेनिफिट हुआ है। ये इस तरह का मतलब उन्होंने कुछ स्टेटमेंट सीएनबीसी पे ये फ्लैश हुआ है, और उसके बाद जो है स्टॉक 7% गिरा और it's a 60,000 plus crore, it's large cap company, अभी मिड से स्मॉल लार्ज कैप हुई है रिसेंटली।
तो sixty seventy sixty sixty five thousand crore company तो सेवन परसेंट मतलब ऑलमोस्ट पाँच हज़ार करोड़ कंपनी, चार पाँच हज़ार करोड़ का मार्केट जो है वो डाउन रहा उसका। वो किस लिए? दो सौ ढाई सौ करोड़ रुपए के ट्रांजैक्शन के ऊपर ये बात हुई है, ठीक है। कंपनी ने तो दिन में भी उन्होंने आई थिंक इंटरव्यूज दिए कि उन्होंने कहा कि नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है, we have not got anything official. They said कि यस दिसंबर में दे एग्रीड टू इट कि दिसंबर में इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का रिव्यू था in their companies, all their different offices, ठीक है। बट they said कि they have not got anything officially from income tax department yet. तो अभी तक कुछ भी ऑफिशियल नहीं है इसके ऊपर, that's the only thing. And they said कि all the rumours in the market, मतलब जो मीडिया में है वो कंप्लीटली र्यूमर, र्यूमर्स हैं, we have not got anything till now, ठीक है। तो this is what the official statement they have given, ठीक है। अब ऑब्वियसली काफ़ी सारे, because many investors are asking about us कि क्या है इसका, क्या स्टेटस है, तो वी आर सेइंग कि भाई let's wait for some times. As I said very very big companies, काफ़ी इंपेकेबल ओवरऑल कॉर्पोरेट गवर्नेंस का उनका रिकॉर्ड रहा है ओवरऑल, अगर हम पास्ट हिस्ट्री में देखें, लाइक मतलब वही लगता है कि इतनी बड़ी कंपनी, एक सिक्सटी फाइव थाउजेंड करोड़ की कंपनी, ये one fifty, two hundred, two hundred fifty crore rupees की जो बात हो रही है उसमें मतलब it doesn't look, doesn't match the kind of thing which, uh, जैसा है कि it's, it looks very minuscule कि with the kind of wealth this company already has और kind of promoter holding that company already has, right. तो वो सब चीज़ें ऐसा लगता है कि एक, um, फिट नहीं हो रहा है। Let, let see, but as I said कि we can not say anything right now. जैसे जैसे डिटेल्स इसकी मिलेंगी और, um, कंपनी का ऑफिशियल स्टेटमेंट आएगा या इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का कुछ ऑफिशियल स्टेटमेंट आएगा, तो I think we will analyse it, understand it and accordingly take action. But we don't want to take any hasty action, uh, on this, specially in the portfolio currently. Uh, Adani enter, uh, sorry, Airtel enterprise ने, uh, एक अदानी एनर्जी सॉल्यूशंस के साथ कुछ टाई अप किया है। दे आर सेइंग कि Adani energy solution 20 million smart meters they are planning to, um, set up, जो उनके पास ऑर्डर बुक है वेरियस अलग-अलग स्टेट्स से, 20 मिलियन, 2 करोड़ स्मार्ट मीटर्स की ऑर्डर बुक है उनके पास। तो वो अब ये स्मार्ट मीटर्स जो हैं इनको four G, two G, five G data जो भी है, मतलब डिफरेंट डेटा इनके लगते हैं टू कनेक्ट, राइट। इनको रियल टाइम कनेक्टिविटी होती है इनकी, uh, टू वेरियस, um, मतलब टू अंडरस्टैंड एंड चेक, और ये सारी चीज़ें जो बेसिकली जो स्मार्ट मीटरिंग में रहती है, मुझे भी बहुत ज़्यादा डिटेल नहीं पता, but it is future technology मानी जाती है कि ये इंडिया में अगर एक पावर सेक्टर को डिजिटाइज होना है तो this is the start and government is also focusing a lot on it. तो उसमें Airtel has taken a lead कि भाई वी आर सेटिंग, मतलब अदानी एनर्जी के साथ कि we will give that data requirement जो उसको कनेक्ट करने के लिए आईओटी में, इंटरनेट ऑफ थिंग्स में स्मार्ट मीटर्स जो है इंटरनेट के थ्रू कनेक्ट हो जाए, तो Airtel basically will help, uh, Adani to make their meter smart basically.
L&T जो है वो 52 वीक्स हाई पे चला गया, दे ऑलमोस्ट 3575, राइट, um, क्या कहते हैं उनको, दे ऑर्डर, uh, एम्स, uh, बनाने का ऑर्डर मिला है उनको इन हरियाणा, और but they have not said कि एनीथिंग, uh, दे सेड कि it's a significant order, but कितना वैल्यू है वो अभी तक नहीं किया है, बट वो माना जा रहा है कि 1000 टू 2500 करोड़ का वैल्यू हो सकता है। It's a seventy seven twenty bed teaching hospital which they are planning to set up in Haryana. Delta Corp का रिजल्ट आया, um, प्रॉफिट 59% डाउन था ओवरऑल, राइट। रेवेन्यू जो है वो भी जो है वो ओवरऑल, uh, डाउन था ऑलमोस्ट 15.5%। Uh, again a company which is obviously because of very very high regulatory, um, review and purview in the sector which they are in, ठीक है, तो ये काफ़ी ज़्यादा कॉम्प्लिकेशन के थ्रू हमेशा, uh, कंपनी का रहता है और काफ़ी ज़्यादा गवर्नमेंट के पॉलिसीज़ के ऊपर इनकी ओवरऑल ग्रोथ जो है वो डिपेंडेंट रहती है। रिजल्ट अभी कंपनी स्पेसिफिक इंफॉर्मेशन और न्यूज़ बहुत ज़्यादा नहीं है, बट, uh, अभी जो है रिजल्ट्स आने वाले हैं, आई थिंक, uh, कल से स्टार्ट हो जाएंगे। Uh, कल आई थिंक टीसीएस और इन्फोसिस का रिजल्ट है, उसके बाद, uh, ओवर टिल सैटरडे अगर हम देखें तो काफ़ी सारी विप्रो का है, H C L Tech, S T, H D F C, A M C, H D F C Life and D Mart, ये सारी कंपनीज का रिजल्ट सैटरडे तक है, इसी वीक है। So we will definitely cover them and we will talk about them in the news also. And, uh, अब देखते हैं कैसा, मतलब ये रिजल्ट्स इंपॉर्टेंट है, स्पेशली रिटेल सेक्टर दिवाली जो है इस क्वार्टर में रही है, ठीक है, तो काफ़ी how the overall festival season जो है अक्टूबर नवंबर दिसंबर, जो अक्टूबर नवंबर का जो रहा, आ, वो कैसा रहा, वो आई थिंक इस रिजल्ट्स में at least from retail sector companies या ऑनलाइन जो कंपनीज हैं या बी टू सी कंपनीज हैं, उनका काफ़ी हमें जो है समझ आएगा, आ, from this perspective. That is all on the news I have, ठीक है। अब हम बात करते हैं, आ, from the Knowledge Section perspective. काफ़ी इंटरेस्टिंग एक प्रेजेंटेशन है which I want to share with you. I hope that you can see. तो बेसिकली एक यूएस मार्केट में एक मैग्निफिसेंट सेवन की बहुत बात हो रही है। तो व्हाट इज मैग्निफिसेंट सेवन? तो मैग्निफिसेंट सेवन जो है अभी एक नया टर्म आया है, तो which is basically these seven companies. तो Nvidia, Meta, Tesla, Amazon, Alphabet, Microsoft and Apple, these are magnificent seven जो यूएस टेक कंपनीज मानी जाती हैं और इनका ये परफॉर्मेंस रहा है। ये सब कंपनीज एस एंड पी 500 का ऑब्वियसली पार्ट है। एस एंड पी 500 मतलब टॉप 500 कंपनीज ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स, ठीक है। तो उसमें अगर आप देखोगे तो एस एंड पी 500 ने 2023 में 24% रिटर्न दिए और ये मैग्निफिसेंट सेवन के जो रिटर्न्स हैं you can see in this chart, ठीक है। तो इसके ऊपर काफी बात हो रही है कि मैग्निफिसेंट सेवन जो है दे आर स्क्यूइंग, मतलब ये जो पूरा ग्रोथ दिख रहा है US Markets में, नैस्डैक 100 को ट्रैक करते हैं या एस एंड पी 500, एस एंड पी 500 में सात कंपनीज का 30% का स्टेक है, 500 कंपनीज है उसमें और सेवन कंपनीज का 30% का वेटेज है, ठीक है।
तो इसीलिए इनके ऊपर काफ़ी ज़्यादा इनके ऊपर डिस्कशन हो रहा है कि are they in over valued या मतलब I will just show data, मैं कुछ इसमें कुछ बताना नहीं चाहता हूँ आपको, बट बहुत सारा इसके ऊपर डिस्कशन हो रहा है। तो आई थॉट कि आई विल शेयर दिस कि ये इंटरेस्टिंग है कि सात कंपनीज कितना ज़बरदस्त ग्रो कर रहे हैं और कुछ कुछ charts I want to show, ठीक है। तो अगर हम 2023 का ग्रोथ देखें तो मैग्निफिसेंट सेवन ने 75, 74, 75% का रिटर्न दिया ऑलमोस्ट, अगर हम ओवरऑल सिर्फ सात कंपनीज को देखें। एस एंड पी 500 जैसे मैंने बोला 24% का रिटर्न दिया, और 493 जो बाकी कंपनीज हैं एस एंड पी 500 की, वो आप देखोगे तो उन्होंने हार्डली 16-17% का रिटर्न दिया है लास्ट वन ईयर में। तो the kind of skew skewed returns जो एस एंड पी 500 में मैग्निफिसेंट सेवन के हैं, ये सात कंपनीज के हैं, तो दिस इज स्केरी राइट कि कितना स्क्यूड ग्रोथ है एक इंडेक्स का just because of the seven companies, और 500 कंपनीज का इंडेक्स है वो। तो ये चीज़ आप समझो, ठीक है। सिमिलरली तो ये कितनी बड़ी कंपनीज हैं, इनका 11.4 ट्रिलियन डॉलर का मार्केट कैप है, 11.4 ट्रिलियन डॉलर। इंडिया की कितनी है GDP? 3.6, 3.7 ट्रिलियन डॉलर पे है हम, राइट, फिफ्थ लार्जेस्ट है। तो ये जो कंपनीज हैं, अगर हम मैग्निफिसेंट सेवन की बात करें या, तो इनका market cap Japan, Canada, UK इनको मिला के इनसे ज़्यादा है, ठीक है। तो you can understand the kind of, मतलब कितने बड़ी कंपनीज बेसिकली ये बन गए हैं, ठीक है। तो ये चीज़ I just want to tell again. तो वेटेज ऑल इंडिया, एक एमएससीआई का इंडेक्स है, all country world index, right. तो वर्ल्ड का एक ऑल कंट्री इंडेक्स है, उसमें से ये बहुत इंटरेस्टिंग डेटा था कि ऑलमोस्ट 17% उसका वेटेज वो इन सात कंपनीज का है, और <laughs> China, UK, France, Japan, China number 2 economy, ठीक है, उन सबका, इन चार कंट्रीज का वेटेज 15% है। तो आप समझ सकते हैं कि the power these companies have, right, the kind of big, मतलब कितनी बड़ी कंपनीज हैं, 11.4 ट्रिलियन डॉलर कंपनीज, आप समझ समझो कि मतलब अगर आप एक ऑल कंट्री वर्ल्ड इंडेक्स में पैसा डाल रहे हैं तो बेसिकली आप सिर्फ ये सेवन कंपनीज में 17% का स्टेक ले रहे हैं, तो कितना ज़्यादा स्क्यूड है टूवर्ड्स देम, राइट। और ये इस तरह से समझिए आप। और पीई बाई बी अगर हम प्राइस टू अर्निंग रेशियो देखें एस एंड पी 500 का, तो they are obviously magnificent seven जो है इसका प्राइस टू अर्निंग रेशियो वहाँ का uh, वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट थर्टी प्लस है, मतलब thirty, thirty two, thirty three है, और बाकी 493 कंपनीज का वो 21, 22 है। तो सिग्निफिकेंट एक इनको जो ओवरऑल अगर हम देखें, they have been given a lot of, क्या कहते हैं, मतलब इनका वैल्यूएशन भी एक काफ़ी प्रीमियमली दिया जा रहा है। और ये मतलब ऐसा नहीं है कि दे आर नॉट परफॉर्मिंग, मतलब उनका अगर हम अर्निंग ग्रोथ देखें, उनकी अर्निंग देखें, तो वो जस्टिफाई भी करते हैं ये सारी, मतलब जो एक्सपेक्टेशन ऑफ ग्रोथ है या जो वैल्यूएशन, ठीक है, उसी तरह की उनकी अर्निंग्स हैं। बट द थिंग इज कि कितने बड़े ये कंपनीज हो सकती हैं और कितना ज़्यादा स्क्यूड है। अगर हम बात करें यूएस की जो मार्केट्स बढ़ रही हैं वो सिर्फ सात कंपनीज की वजह से बढ़ रही हैं, तो वो मैं आपको यहाँ पर बेसिकली मेजरली बताना चाहता था, ठीक है। तो again you we need to understand all these things जब हम अपनी मार्केट्स को भी देखते हैं और ग्लोबल मार्केट्स को भी देखते हैं कि ऐसा तो नहीं है कि कुछ ही कंपनीज ये सारी चीज़ें कर रही हैं, ऐसा भी होता है कभी-कभी कि और, और वो भी यूएस इकोनॉमी, राइट, तो सबसे बड़ी वर्ल्ड की इकोनॉमी और सबसे बड़ी मार्केट वर्ल्ड की, वो सिर्फ सात कंपनीज के बेसिस पे बढ़ रहे हैं। तो that is what I wanted to show and I thought कि ये इंटरेस्टिंग इन्फॉर्मेशन था विच रिसेंटली मुझे एक आर्टिकल में दिखा, तो I thought I will share this with you. That is all I have on this. Have a great time ahead दोस्तों। अगर अभी तक investyadnya डॉट इन वेबसाइट नहीं देखी है तो देखो, तो चाहे कुछ बाय मत करो, but at least check, because we try to make lot of very good products, very good services, one to one financial planning sessions including, ठीक है, for retail investors, for people who want to basically understand कि फाइनेंशियल प्लानिंग कैसे होती है, कैसे करनी चाहिए। तो वो सारी चीज़ें, बहुत सारी इंटरेस्टिंग चीज़ें हैं वहाँ पे, बहुत सारे इंटरेस्टिंग प्रोडक्ट्स, सब्सक्रिप्शंस हमने क्रिएट किए हैं, and we are SEBI registered company. तो आप please invest in dot in website पे ज़रूर चेक कीजिए। That is all I have on this. Have a great time ahead. Please do share and like if you have time. Have a great time. जय हिंद।